फ्रेंड्स, I P L दो हज़ार बीस की ट्रेड विंडो शुरू हो चुकी है और अब से लेके लगभग नीलामी तक ये ट्रेड विंडो चलेगी। इस दौरान काफ़ी सारे प्लेयर्स होंगे एक्सचेंज, काफ़ी सारे प्लेयर्स होंगे ट्रेड, काफ़ी सारे बड़े प्लेयर्स को बदलनी पड़ेगी अपनी टीमें। और अभी जो करंटली ट्रेड विंडो के तहत सोशल मीडिया पर खबर निकलकर सामने आ रही है उसके अकॉर्डिंग आर सी बी के Shimron Hetmyer और सी एस के के फैफ डुप्लेसी होने वाले ट्रेड और एक्सचेंज, यानी दोनों टीमें इन दोनों प्लेयर्स को करने वाली है एक्सचेंज। मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ क्या सचमुच ये दोनों टीमें इन प्लेयर्स को एक्सचेंज करने वाली है या फिर नहीं, और अगर करेगी तो ये ट्रेड किस तारीख को होगी, ये सारी डिटेल मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूं। लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं आपकी फेवरेट टीम जीते I P L दो हज़ार बीस का सीजन, तो नीचे का लाइक का बटन दिया होगा उसको जरूर दबा दे और हमारे चैनल को जरूर कर दे सब्सक्राइब। फ्रेंड्स, अगर हम बात करें Shimron Hetmyer की, तो आर सी बी ने I P L दो हज़ार उन्नीस के सीजन में Shimron Hetmyer को अच्छी खासी रकम में यानी लगभग चार से साढ़े चार करोड़ रुपए में खरीदा था। इसके बाद उनका प्रदर्शन आर सी बी के लिए इतना अच्छा नहीं रहा था, लेकिन इसके बावजूद आर सी बी ने Shimron Hetmyer में काफ़ी इन्वेस्ट किया था और I P L के आखिरी लीग मैच में Shimron Hetmyer ने सत्तर प्लस रन किए थे और आर सी बी को सिंगल हैंडेडली वो मैच जिताया था। वहीं दूसरी तरफ अगर हम बात करें सी एस के के फैफ डुप्लेसिस की, तो पिछले लगभग सात आठ सालों से फैफ सी एस के के लिए खेल रहे हैं और सी एस के के senior player M S Dhoni, Suresh Raina और ब्रावो के साथ ही इस लिस्ट में फैफ का नाम भी आता है। और सी एस के को चैंपियंस ट्रॉफी दो हज़ार चौदह जिताने में फैफ की अहम भूमिका रही थी और सी एस के के लिए I P L में पिछले लगभग छह सात सालों से फैफ काफ़ी अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं और I P L दो हज़ार उन्नीस का सीजन भी इनके लिए काफ़ी अच्छा रहा था। यानी इन दोनों प्लेयर्स का दोनों टीमों में काफ़ी अधिक महत्व है। स्पेशली अगर हम बात करें Shimron Hetmyer की, तो आर सी बी की टीम पिछले एक साल से इनमें काफ़ी इन्वेस्ट कर चुकी है। अब आर सी बी ये बिल्कुल नहीं चाहेगी कि इनको I P L का एक्सपीरियंस आने के बाद ये चले जाए किसी और टीम में और दूसरी टीम को इनका बेनिफिट मिले। वही अगर हम बात करें फैफ की, तो फैफ को I P L में खेलने का लगभग सात आठ साल का एक्सपीरियंस है और सी एस के कभी भी ये नहीं चाहेगी कि इनका एक्सपीरियंस प्लेयर चला जाए दूसरी टीम में। यानी इन दोनों टीमों के बीच कोई भी ट्रेड नहीं होने वाली है, क्योंकि अब तक ऑफिशियल और अनऑफिशियल रूप से इस विषय पर कोई भी न्यूज़ सामने निकल कर नहीं आई है। तो फ्रेंड्स, ये था इस वीडियो में। आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए क्या इन दोनों टीमों के बीच ट्रेड होनी चाहिए या फिर नहीं। इसके साथ ही वीडियो करें लाइक और चैनल को जरूर करें सब्सक्राइब।